क्या है बेन के आदर्श? क्या कुछ शुपा रहा है बेन अपने बच्चों से? क्या बेन और उसके बच्चों का लाइफस्टाइल उन्हें मुसीबत में डाल देगा? Welcome to our channel. आज मैं आपको 2016 की एक कॉमेडी ड्रामा फिल्म का रीकाप दूंगी जिसका शीर शक Captain Fantastic है. वाशिंग्टन के पहाडी जंगल में बेन कैश अपने छे बच्चों के साथ रहता है. बोडेवन, प्रेलियन, कील, वेस्पाइर, जाया और नाई. बच्चों के नाम उनके माता-पिता द्वारा बनाए गए थे ताकि वे यूनीक हो सके और किसी और के ये नाम नहीं हो. उनक नहीं होने के लिए आत्मिर्भर बनाता है. वो उन्हें शिकार करना, पौधों की पहचान करना, अपने पानी को शुध करना और जो कुछ वे पकड़ते हैं, और जो बोते हैं उसे पकाना सिखाता है. वेशारीरिक रूप से फिट और अथलेटिक रहने के लिए एक कठो ट साइटी को छोड़ आये थे. उनके प्रश्न कितने भी भायानक या जटिल क्यों नहों, बैन अपने बच्चों से यहां तक सबसे छोटे बच्चे से भी कुछ नहीं छिपाता है, और बिना किसी डीटेल को छोड़े उन्हें मृत्यू और दुर्व्यवहार जैसी कॉनसेप बचाते हैं. अगले दिन, बैन और बोदेवन शहर की ओर अपनी बस चलाते हैं, जहां बोदेवन को अपनी उम्र की लड़कियों के साथ बातचीत करने में परिशानी होती है. जबकि बैन अपने शिल्प का कुछ सामान बेचता है, बोदेवन जबकि पियो बॉक्स की जां बाचार मांगता है, और हापर रो रो के उसे बताती है कि उसकी बीवी ने खुद का गला दबा के अपनी जान ले ली है. जंगल में लोटने के बाद, बैन अपने जीवन के प्यार का शोक मनाते हुए, एक ज़रने के नीचे कुछ पल बिताता है. अपने बच्चों को खब बैन लेसली की वसीयत को खोजने के लिए अपनी पुरानी कागसी कारवाई को देखता है. अगली सुभा, बच्चों को अभी भी नॉर्मल ट्रेनिंग रुटीन के माध्यम से इसे गुजारना पड़ता है, लेकिन वे अपनी मा के अंतिम संसकार के बारे में जानना चाहते हैं. बैन अपने ससोर जैक को बुलाने के लिए शेहर वापस जाता है, जिसने कभी भी उनकी जीवन शेली को मन्सूरी नहीं दी थी, और अब वो बैन को धमकी देता है कि अगर वो लेसली के अंतिम संसकार में दिखाई देता है, तो उसे गिरफतार करवा देगा, वो अप होने का मतलब उनकी कस्टडी खोना हो सकता है. पूरी रात लेसली का सपना देखने के बाद, बैन अपने बच्चों को कपड़े पहने और अपनी मा को बचाने जाने के लिए तयार देखता है, वो उन्हें फिर से याद दिलाता है कि ये असंभव है और उन्हें करने के लि जीवित रहना है. एक बार ट्रेनिंग समाप्त हो जाने के बाद, बैन ने नोटिस किया कि बच्चों का मूड वास्तव में खराब है, इसलिए वो फैसला करता है कि वे अंतिम संसकार में जाएंगे. वे सड़क पर लंबा समय बिताते हैं, केवल सोने के लिए पारकिंग कर उसे डराने के लिए बोदेवन बताता है कि वे भगवान की छत्रचाया में एक साथ होम स्कूलिंग कर रहे हैं. अपने भाई बहनों के साथ वे एक क्रिस्चन गीत गाना शुरू करते हैं. यह पुलिस वाले के लिए उन्हें अकेला छोड़ने के लिए काफी होता है. कई गंटों की यात्रा के बाद वे भेडों के जुन के पास रुख जाते हैं. लेकिन बच्चों की हिम्मत नहीं होती उन्हें गोली मार दे, क्योंकि वो भेडे वहां सिर्फ गड़ी हुई थी. चुनकि उन्हें भूख लगी होती है, वे एक डाइना में जाते हैं और भाई ब बच्चों को बिना ओर किये ले जाता है और वे इसके बजाए एक सुपरमार्केट में जाते हैं. वहां, बेन दिल का दौरा पढ़ने का नाटक करता है और जब बजार में हर कोई उस पर जांच करने में व्यस्त होता है, तो उसके बच्चे कुछ खाना चुरा लेते हैं औ बेन एक केक लाता है क्योंकि वे अद्वांस में नोवाम चॉम्स की दिवस्त मना रहे हैं, एक छुटी जो उन्होंने एक फेमस फिलोसफ़ पर बनाई थी. बेन उपहार के रूप में सभी के लिए हथियार लाया है, लेकिन रेलियन खुश नहीं है, वो चाहता है कि वे सा इस्टिन और जैक्सन के साथ रहती है, जो प्रसित ब्रैंडों को नहीं जानने के लिए भाई बहनों का मज़ा कुड़ाते हैं. रात के खाने पर चीज़ें अजीब हो जाती हैं क्योंकि सेंसिटव विशेओं की बात आने पर बेन पीछे नहीं हरता और सब कुछ विस्तार से बताता है, जो हापर और डेव नहीं चाहते कि उनके बच्चे सुने. वे बाहर जाते हैं और इसके बारे में बहस करते हैं, इसलिए बैन उनके घर में काम करने के तरीके का सम्मान नहीं करने के लिए उनसे माफी मांगता है. फिर बच्चे भी बाहर आ जाते हैं क्योंकि वे बगीचे में सोने लगते हैं, इस फाक की अंदेखी करते हुए कि हापर ने उनके लिए रैक रूम तयार किया था, अगली सुभा हापर और डेव बेन का सामना करते हैं और उसे बताते हैं कि बच्चों को स्कूल जाने और वास्तविक दुनिया के बारे में जानने की जवाब देता है, हापर के बेटे बिल ओफ राइट का जवाब नहीं दे सकते, लेकिन जयाया साबित कर देती है कि वे उनसे जो शिक्षप राप्त कर रही हैं, वो ठीक है, कुछ ही समय बाद वे वापस सड़क पर चले जाते हैं, और घंटो यात्रा करने के बाद इस बार एक किताब लिख रही हैं, और उसकी मा सरकार के लिए कुछ classified stuff पर काम करती है, लेकिन वो उसके द्वारा दिये गए कई cultural references को समझने में विफल रहता है, वे still make out करते हैं, जो बोडेवन के होश उड़ा देता है, और जब क्लेर की मा उन्हीं धून्टी है, तो वो अपने घ जाते समय खिर्की से उसे देखना बंद नहीं करता, इतनी लंबी यात्रा के बाद, वे न्यू मेक्सिको पहुंच जाते हैं, इसलिए वे चच की पारकिंग पर बस पाक करते हैं और रात को वहीं सोते हैं, जहां बैन फिर से लेजली के सपने देखता है, अगली सुभाग परिवार अपने सबसे अच्छे कपड़े पहनता है और अंतिम संसकार के बीच में चच में प्रवेश करता है, लेजली के माता-पिता, जैक और आबगेल उन्हें खराब नजरों से देखते हैं, जब प्रीस्ट अपने भाशन के उस हिससे में पहुँचता है, जहां वो ल लेजली के पती और बच्चों का नाम लेता है, बैन उसे बाधित करने और खुद का भाशन देने का मौका लेता है, वो सभी को बताता है कि लेजली बौध थी और ओगनाइस्ड रिलिजन से नफरत करती थी, इसलिए वो इस विदाई से नफरत कर रही होगी, और अपनी व खत्म हो जाने के बाद, जैक और अबगेल बच्चों को हाई कहने के लिए आते हैं, लेकिन जैक बैन को बताता है कि बैन उसके परिवा के लिए एक सबसे बड़ा अभिशाप है, इसलिए वो तो फ्यूनरल में नहीं आ सकता, लेकिन उसके बच्चे आ सकते हैं, बैन मना कर और दूसरी और गारी घुमा लेता है, ताकि वे एक पार्क में देरा डाल सकें, शाम को टाइम पास करते हुए, रेलियन बोडेवन को बताता है कि उसे लगता है कि बैन ने उनकी मा को पागल बना दिया है और वो खतरनाक है, वो भी रोना शुरू कर देता है और अपने भ प्रिंस्टन, हावर्ड, डाट माउथ, एमाइटी, ब्राउन, ये सभी प्रतिष्ठित नाम हैं। बैन सोचता है कि यह इंप्रेसिव है, लेकिन वो भी हर्ट है, क्योंकि उसके बेटे ने उसे इतना सब कुछ छिपाया, तब बोडेवन कहता है कि यह उसकी मा ही थी जिसन नाय आगे आता है और बैन को रेलियन से एक नोट देता है जिसमें कहा गया है कि वो अपने दादा दादी के साथ रह रहा है। बैन बच्चों के साथ बस लेता है और रेलियन को वापस लेने के लिए जैक के घर जाता है, लेकिन रेलियन गुस्से में है और उस पर चिलात कर उसे रोक देता है वो उन सभी चीजों की और इशारा करना शुरू कर देता है जो वो रैलियन की स्थिती के बारे में अजीब या खतरनाक मानता है वो स्कूल नहीं जाता है उसे एक मेड़ अप हॉलिडे पर एक हथियार उपहार में दिया गया उसने बजार से भोजन चु की बैन अपने बेटे के बिना नहीं जाना चाहता जैक पुलिस को फोन करता है इसलिए बैन पकड़े जाने से पहले घर से बाहर निकल जाता है फिर भी वो हार नहीं मानते जारियों में छिपे बैन और बच्चे पुलिस के जाने का इंतजार करते हैं फिर वो वेस्पायर क च्छत पर चरने के लिए भीजता है ताकि उसके भाई को खिर्की से बचाया जा सके। इससे पहले कि वहाँ पहुँचती च्छत की एक टाइल टूब जाती है और वो नीचे गिर जाती है। पहले एक कार पर और फिर जमीन पर। वेस्पायर को अस्पताल ले जाया जाता है और कुछ टेस्ट चलाने के बाद डॉक्टर बेन को बताता है कि उसे चोट लगी है लेकिन शुक्र है कि कोई ब्रेन डामज नहीं हुआ बस एक हुआ टूटा है हाला कि वो बताते हैं कि अगर उसकी रीर की हड़ी के कुछ मिलिमीटर नीचे लगी होती तो उसकी मृत्यू हो सकती थी या उसे लकवा मार सकता था जबकि वेस्पाय ठीक हो जाती है परिवार जैक के घर पर रहता है और बेन देखता है कि उसके बच्चे वास्तव में अपने दादा के साथ कैसे अच्छा समय बिताते हैं अबगेल ने बेन को कुछ लेटर्स दिये जो लेसली ने लिखे थे जब बेन ने उनसे लेसली का ट्रीटमेंट कराने के लिए कहा था जिसमें लिखा था कि उसे अब लेने आने की जरूरत नहीं है क्योंकि उसने और बेन ने रहने के लिए सही जगह बनाई है कि उसके बच्चे philosopher kings होंगे और यह सब उसे बहुत खुश करता है इसलिए वो उनके साथ वहाँ बहतर होना चाहती है यह महसूस करते हुए कि उसने गलती की है Ben बच्चों से कहता है कि अब से वे उनके दादा दादी के साथ रहेंगे बच्चे विरोध करते हैं लेकिन Ben अपने फैसले पर कायम रहता है यह समझाते हुए कि वो केवल उनके जीवन को बरबाद कर देगा जैक से उनकी अच्छी देखभाल करने के लिए कहने और हाथ मिलाने के बाद Ben रोते हुए बस में चला जाता है जब वो कुछ खाने के लिए एक बजार में रुखता है तो वो अपने जीवन में इस नए चरन को शुरू करने के लिए एक एलेक्ट्रिक रेजर खरीदने और अपनी दाड़ी को शेव करने का फैसला करता है अगली रात जब वो डेरा डाले हुए है तो वो अपने बच्चों से मिलता है जो दाड़ी की कमी से हैरान है प्रेलियन उसे बताता है कि वो वास्तव में उससे नफ्रत नहीं करता है वो बस चाहता था कि उसने उनकी मा की मदद की होती और बेन माफी मंगने से पहले इस बात से सहमत होता है चौमस्की को क्वोट करने के बाद वे अपने पिता को अपनी मा को बचाने के लिए मना लेते हैं इसलिए परिवार अपनी बस में कबरिस्तान के लिए अपना रास्ता तै करता है जहां बोडेवन अपने जीवन में एक नए फेज को माक करने के लिए अपने पिता से मेल खाने के लिए अपना सिर मुंदवाता है कबरिस्तान में वे अपनी मा के ताबूत को खोदते हैं और कबर को फिर से भरने के बाद ताकि कोई भी यह न बता सके कि यह खाली है, वे लेसली को समुध तर पर ले जाते हैं। जहां एक टचिंग स्पीच के बाद, वे उसका पसंदीदा गीत, Sweet Child of Mine गाते हुए उसका अंतिम संसकार करते हैं। कुछ समय बाद, वे उसकी इच्छा के अनुसार उसकी राक को शोचाले में फेकने के लिए हवाई अड़े पर जाते हैं। फिर वे बोदेवन को अलविदा कहते हैं, जो दुनिया देखने के लिए विदेश जा रहा है। तब सिप बैन और उसके बच्चे शहर के एक छोटे से घर में रहने लगते हैं। वो अभी भी उन्हें सिखाता है कि प्रकृति के साथ कैसे रहना है, लेकिन वो उन्हें स्कूल जाने की अनुमती भी देता है, अपनी विचार धाराओं और उनकी भलाई के बीच एक आदर्श में पॉइंट जूनता है। तो ये थी आज की कहानी, आशा करते हैं ये आपको पसंद आई हो। हमें अपनी राइ कमेंट बॉक्स में बताएं। विडियो को लाइक और शेर जरूर करें, और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले।